नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने channel Harsh your CSC guider पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi yojana के फॉर्म के बारे में। देखिए दोस्तों, फरवरी 2019 में जब ये स्कीम लॉन्च हुई थी तो उसी टाइम पे काफी किसानों ने इसमें रजिस्ट्रेशन करवा लिया था। इसमें रजिस्ट्रेशन किन किसानों का होता है? जिनके पास खेती लायक ज्यादा जमीन नहीं होती, उनको सरकार की तरफ से सालाना छह हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाती है। उसी का ये फॉर्म है दोस्तों, दो हजार, दो दो हजार करके इसमें किस्तें आती हैं आपके अकाउंट में। तो अगर आपने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है या फिर रजिस्ट्रेशन करवा रखा है लेकिन आपकी किस्त नहीं आई है, तो आप स्टेटस कैसे चेक कर सकते हो? अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है और किस्त नहीं आई है, और अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो उसके लिए आपको क्या प्रोसेस करना होगा, टोटल डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों, तो वीडियो कहीं भी आपको स्किप नहीं करनी है। और चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो देखिए आपकी जो दसवीं किस्त यहाँ पे एक जनवरी को रिलीज हो चुकी है। तो अगर आपकी भी दसवीं किस्त अभी तक नहीं आई है तो आपको क्या करना है, आपको स्टेटस चेक करना है। स्टेटस चेक कैसे होगा उसके लिए मैं बता देता हूं दोस्तों। आपको क्या करना है, आपको क्रोम ओपन करना है और क्रोम में सर्च करना है pm kissan. pm kissan जैसे सर्च करोगे देखिए यहाँ पे आपके पास फर्स्ट जो लिंक आएगा इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखिए यहाँ पे e KYC, new registration, beneficiary का स्टेटस, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप आधार नंबर से और अकाउंट नंबर से दोनों से ही अपना स्टेटस चेक कर सकते हो। तो आपके पास जो भी आधार नंबर या अकाउंट नंबर जो भी आपके पास अवेलेबल है आपको सिंपली यहाँ पे डाल लेना है और गेट डाटा पर क्लिक कर देना है। गेट डाटा पे जैसे आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा, जहां पे आपके फार्मर का नाम, मतलब किसके नाम से रजिस्ट्रेशन है, उनके फादर का नाम क्या है, आधार नंबर क्या है, कौन से गांव की जमीन पे उनका रजिस्ट्रेशन है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी दोस्तों। और साथ ही साथ नीचे Installment की डिटेल्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी कि किस कितनी Installment आपकी आ चुकी है, कितनी किस्त आपकी आ चुकी है, किस डेट में आई है, किस अकाउंट में आई है, पूरी प्रॉपर डिटेल आपको यहाँ से मिल जाएगी दोस्तों। और अगर आपकी प्रोफाइल में कोई गलती है, कोई डॉक्यूमेंट अगर आपका मिसमैच है या फिर डिटेल्स मिसमैच है तो वो भी आपको यहाँ पे दिखा देगा दोस्तों। सिंपली आपको क्या करना है, दोबारा से फॉर्म या तो आपको फिल करना है। अगर आपका फॉर्म दोबारा फिल नहीं होता, ऑलरेडी रजिस्टर्ड दिखाता है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, एरिया में कृषि विभाग हो वहां पे आपको जाना है, वहां पे आपकी जमीन की फर्द की कॉपी, आधार कार्ड, बैंक की कॉपी, मतलब जिसमें भी आपकी करेक्शन है वो डॉक्यूमेंट्स वहां पे लेकर जाने हैं, वेरीफाई करवाने हैं। दोबारा से वेरीफाई करवाने के बाद जो नेक्स्ट जो आपकी Installment आएगी वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। अब बात करते हैं नए रजिस्ट्रेशन की। तो देखिए गाइस, नए रजिस्ट्रेशन के लिए आपको चाहिए कि जमीन की फर्द की कॉपी, एक आपका आधार कार्ड, एक आपकी बैंक की कॉपी, तीनों डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए, प्लस एक आपका फॉर्म लगेगा। फॉर्म की पीडीएफ मैं आपको दिखा देता हूं कि कौन सा फॉर्म है। तो गाइस कुछ इस तरह का फॉर्म है। अगर आपके पास ये फॉर्म नहीं है, आपको कहीं से नहीं मिलता, तो आप मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, मैं इसकी पीडीएफ आपको व्हाट्सएप पर सेंड कर दूंगा। ये फॉर्म है दोस्तों, इसमें सिंपली डिटेल्स आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन कि कौन सी जगह पे आपकी जमीन है, आप रहते हो, वो डिटेल्स आपको नहीं डालनी है यहाँ पे दोस्तों। जिस जगह पे आपकी जमीन है वो डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद देखिए यहाँ पे दोस्तों जनरल इन्फॉर्मेशन है, सारी डिटेल्स आपकी बेसिक डिटेल्स है। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट डाल देना है, यहाँ पे आपका सब डिवीजन क्या रहेगा, तहसील आपको यहाँ पे डाल देनी है, आपका ब्लॉक क्या है वो यहाँ पे डाल देना है, ग्राम पंचायत, विलेज आपका कौन सा वो यहाँ पे डाल देना है, और विलेज कोड का मतलब दोस्तों पिन कोड, पिन कोड यहाँ पे डाल देना है। डिटेल्स आपको यहाँ पे वो डिटेल्स डालनी है दोस्तों जहाँ पे आपकी जमीन है। उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे आपको हिंदी में अपना नाम डालना है और यहाँ पे इंग्लिश में अपना नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपका आधार नंबर आ जाएगा, यहाँ पे आपका फादर का नाम आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगी आपकी एज और यहाँ पे आएगा आपका जेंडर, आप मेल हो फीमेल हो या ट्रांसजेंडर। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी पर टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल लेनी है, यहाँ पे आपको अपना वैलिड फोन नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपका एड्रेस हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आपका खेवट नंबर। अब खेवट नंबर आपको नहीं पता तो उसके लिए बता देता हूँ आपको क्या करना है, आपको जाना है पटवारी के पास। देखिए यहाँ पे अगर आप और भी डिटेल्स डालना चाहते हो तो यहाँ पे डाल सकते हो दोस्तों। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि के के और एम का क्या मतलब होता है, तो के का मतलब होता है कनाल और एम का मतलब होता है मरला। ये डिटेल्स अगर आपको नहीं पता दोस्तों, आपको क्या करना है, आपके अपनी फर्द की कॉपी लेकर पटवारी के पास जाना है, वो आपको अच्छे से डिटेल्स यहाँ पे लिखकर दे देगा। नेम ऑफ the village यहाँ पे आपको लैंड कितनी है वो यहाँ पे, खसरा नंबर कितना वो यहाँ पे। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे कुछ एक क्राइटेरिया दोस्तों, इसमें सभी में आपको नो कर, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर एक में भी अगर आप येस हैं तो आप ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। आप इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे सभी में आपको नो करना है। अगर सभी आप नो करोगे तो ही इस फॉर्म के लिए आप एलिजिबल होगे। अगर आप यहाँ में एक में भी येस कर सकते हो, जैसे आपकी जो पेंशन है वो आपको दस हज़ार या उससे ज़्यादा अगर आपको पेंशन मिलती है, अगर आप टैक्स पेयर हैं या फिर आप minister, MP, MLA, ex MLA या फिर मेयर, जिला परिषद चेयरमैन, एक्स जिला परिषद कुछ भी है तो आपको यहाँ पे यस करोगे तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो। आप doctor, engineer, lawyer, chartered accountant मतलब सीए वगैरह कुछ हो तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप first, second, third officer post पे हो आप तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर आप किसी भी सरकारी पद पर हो तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। उसके बाद सेकंड जो पेज है दोस्तों इसका, अगर आपने अपने अकाउंट की केवाईसी करवा रखे है तो केवाईसी का नंबर आपको डालना होगा। यहाँ पे आपका बैंक का नाम आ जाएगा, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर आ जाएगा, यहाँ पे आपका आईएफएससी कोड, यहाँ पे आपके ब्रांच का कौन सा मतलब ब्रांच का नाम क्या है आपका, यहाँ पे आपका सिंगल अकाउंट है, जो ज्वाइंट अकाउंट है, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है ध्यान से। यहाँ पे आपका प्लेस कौन सा है वो यहाँ पे डाल देना है और जिस डेट पे आपको फॉर्म अप्लाई करवाना है ये फॉर्म की डेट यहाँ पे आपको डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेंट के सिग्नेचर हो जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको डिटेल्स छोड़ देनी है। यहाँ पे करना है आपको सिग्नेचर करवाने हैं पटवारी के, पटवारी के सिग्नेचर आपको यहाँ पे कराने होंगे। पटवारी ही आपको जमीन लिख कर दे देगा, वो जमीन आपको खुद से नहीं लिखनी है। यहाँ पे पटवारी सिग्नेचर कर देगा, यहाँ पे आपका नंबरदार सिग्नेचर कर देगा और सारी डिटेल्स फिल होने के बाद ये फॉर्म आपको फिल करवा के उसके बाद ये एक डिक्लेरेशन फॉर्म है दोस्तों, ये भी आपको फिल कर लेना है। यहाँ पे नंबरदार के साइन हो जाएंगे, यहाँ पे पटवारी के साइन हो जाएंगे। देखिए मैं बता देता हूँ कि पहले नंबरदार साइन करेगा, उसके बाद ही पटवारी साइन करेगा। तो ये डिटेल्स आपको फॉर्म फिल करवा लेना है। अच्छे से फॉर्म फिल करवाने के बाद आपको क्या करना है, ये फॉर्म करवाना है अब ऑनलाइन। के बाद आपको नियर बाय आपके कहीं भी सीएससी है, उस सीएससी में जाके आप ये फॉर्म फिल करवा सकते हो। फॉर्म सबमिट होने के बाद देखिए दोस्तों आपको पेमेंट करानी होगी। पेमेंट आपकी पंद्रह रुपए की यहाँ पे पेमेंट होगी। पेमेंट सबमिट करवाने के बाद जो भी प्रिंट आउट आएगा वो प्रिंट आउट लगा के उसके साथ आपको अपनी जमीन की फर्द की कॉपी लगानी है, आधार कार्ड बैंक की कॉपी लगानी है और जाकर अपना कृषि विभाग में आपके डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करवाने होंगे। सबमिट करवाने के बाद ही जैसे वेरीफाई होंगे आपके डॉक्यूमेंट, उसके बाद जो नेक्स्ट जो भी इंस्टॉलमेंट आएगी वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।